देखा जाए तो हर कलाकार प्रतिभाशाली तो होता है, अपने तरीके से परिश्रम भी करता है, पर किसी को अपनी पहचान बनाने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ता है, पर कुछ लोगों को सफलता एकदम से मिल जाती है। और आज हम आपको जिन कलाकार से मिलवाने वाले हैं उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। उन्हें रातों रात एकदम से कामयाबी मिल गई। अब हो सकता है कुछ लोग इसे किस्मत कहेंगे, पर मेरा मानना है कि सही समय पर, सही जगह पर, सही इंसान से मिलना आपको एकदम से सफलता की राह पर लाकर खड़ा कर देता है। इससे पहले मैं आपको आज की कलाकार का नाम बताऊं, पहले आप ये सुनिए।
टिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा टिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा टिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा डिंगा डांगा।
जी हाँ, अब मुझे शायद नाम बताने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सब इन्हें बखूबी जानते हैं। कलाकार की कहानी उनकी जुबानी की श्रृंखला में आज हम आपको मिलवाएंगे जैसलमेर के Folk Artist Sarwar Khan से, जो अब एक जाने माने स्टार हैं। अब ये चाइल्ड स्टार धीरे धीरे बड़ा हो रहा है। आपको बता दूं कि sarwar khan का बचपन अपने ननिहाल यानी नानी के यहाँ बीता। वहाँ उन्होंने अपने नाना जी यानी हसम खान से संगीत की शिक्षा प्राप्त करी। राजस्थान में आज भी ये फादर टू सन वाला फैमिली ट्रेडिशन चला आ रहा है। सरवर के पिता करीम खान भी एक प्रतिष्ठित फोक आर्टिस्ट हैं। वैसे सरवर को जगह-जगह पर जाके गाना गाना बिल्कुल पसंद नहीं था शुरुआती दौर में। आप खुद सुन लीजिए वो क्या कहते हैं।
आ, मैं अपने बचपन में नाना जी और मेरे ताऊ जी स्वश्री कुतुबुद्दीन खान साहब के साथ जब भी मैं आ, गाने बैठता था तो मतलब उनके गाने लाइक जैसे राजस्थानी फोक जो बहुत ही ट्रेडिशनल और बहुत ही पुराने हैं, वो मैं सुनने को मतलब उस टाइम तो थोड़ा मेरे को ऐसा लगता था कि नहीं नहीं यार ये मेरे को नहीं। अब मेरे को समझ में आया कि मतलब जो राजस्थानी प्योर ट्रेडिशनल पुराने आज से काफ़ी साल पुराने सॉन्ग, वो जब भी मैं आज कहीं पे बैठता हूँ वो अगर गाता हूँ तो मेरे को बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि उस टाइम मैंने जो उनके साथ बैठ के गाया है बहुत ही अच्छा लगता है मेरे को।
कैसे जैसलमेर के ऑडिशन में सरवर और सरताज को गाजी खान ने पहुंचाया और फिर 20 लोगों में चार लोगों का सिलेक्शन हुआ और अंत में सरवर और सरताज को म्यूजिक डायरेक्टर प्रीतम ने बापू सेहत के लिए तू तो हानिकारक के गीत के लिए फाइनलाइज किया। ये गीत रिकॉर्ड होने से पहले सरवर ने इससे पहले कभी कोई स्टूडियो नहीं देखा था। उस पल उनका क्या अनुभव रहा, आइए सुनते हैं।
फर्स्ट टाइम हम जब बॉम्बे गए प्रीतम दा के स्टूडियो में, तो फर्स्ट टाइम रिकॉर्ड करते बहुत अजीब टाइप सा फील हो रहा था, क्योंकि जो स्टूडियो में स्टूडियो की जो वाइब है और वैसे भी प्रीतम दा के स्टूडियो बहुत ही बड़ा स्टूडियो और बहुत ही अच्छा स्टूडियो है। और जब मैं फर्स्ट टाइम गया तो मेरे को सबसे ज़्यादा दिक्कत आती थी ईयरफोन्स लगाने में। जब लगा था मेरे को ऐसा मतलब फील अजीब सा होता, मैं सोचा यार कानों पे इतने बड़े बड़े डाल दिए यार, मेरे को ऐसा अच्छा नहीं लग रहा है ऐसा। बाकी उसी उन्हीं स्टूडियो से आ, मेरा जर्नी स्टार्ट हुई है, तो मेरे को बहुत अच्छा लगता है।
कई बार संगीत सीखते वक्त जब सुर सही ना लगे तो डांट भी लगती थी, कुछ इस तरह।
रियाज करते टाइम बहुत डांट पड़ी मेरे को, मतलब बहुत क्या बहुत ज़्यादा डांट। और डांट तो हमेशा, डांट के बिना तो कोई काम नहीं होता है, तो डांट तो पड़नी चाहिए ऑफिशियली।
अब तो सुर भी सही जगह लगते हैं, आप स्वयं सुनिए।
और पे करम बच्चों पे सितम रे बापू मेरे, ये जुल्म ना कर। औरों पे करम बच्चों पे सितम रे बापू मेरे, ये जुल्म ना कर, ये जुल्म ना कर। डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग bapu sehat ke liye, bapu sehat ke liye तू तो हानिकारक है, हम पे थोड़ी दया तो कर हम नन्हे बालक है, हम पे थोड़ी दया तो कर हम नन्हे बालक है। डिसिप्लिन इतना है, डिसिप्लिन इतना खुदकुशी के लायक है, bapu sehat ke liye तू तो हानिकारक है।
सरवर ने जो पहली सीढ़ी से बारहवीं सीढ़ी पर एकदम से छलांग लगाई यानी जंप लगाई, उससे उनका जीवन एकदम से बदल गया। इतनी कम उम्र में sarwar khan दस कंट्री से भी अधिक देशों में जा चुके हैं और अपना परफॉर्मेंस दे चुके हैं। बात जब सरवर की हो रही हो तो उनके साथी सरताज की ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है।
इन दोनों की जोड़ी सच में प्यारी भी है और निराली भी। सरवर की पहले ये सोच थी कि जैसे उनकी कम्युनिटी में होता है ना कि जगह जगह जाकर गाना गाना, ये उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था। उनको लगता था कि जब वो बड़े होंगे तो सरकारी नौकरी करेंगे, पर हाँ, अब उनका उद्देश्य एकदम बदल गया है। अब सरवर संगीत में आगे शिक्षा लेना चाहते हैं और म्यूज़िक में ही हायर स्टडीज़ करना चाहते हैं। हमारी पूरी टीम की शुभकामनाएं उनके साथ हैं। sarwar khan सफलता की सीढ़ी यूं ही आगे चढ़ते रहें, हम सबकी यही प्रार्थना है।
आगे हमारे राजस्थान फोक को मैं आगे बढ़ावा देना चाहता हूँ और आ, हम ये चाहते हैं कि हमारा folk all over India, all over world हमारा आ, सुने फोक सॉन्ग्स एंड हम फोक को आगे बढ़ावा देना चाहते हैं। डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग, bapu sehat ke liye, bapu sehat ke liye तू तो हानिकारक है।